मैं आईना हूँ दिखाऊंगा दाग चेहरों के जिसे बुरा लगे वो सामने से हट जाए सभापती मोहदे दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र का महापर्व चुनाव गुजर चुका है कॉंग्रेस मुक्त भारत का नारा लगाने वाले प्रधान मंत्री जी अपनी पत्राई आखों से किंग कर्तब वे विमूड होकर समीक्षा में लगे हुए हैं कि आखिर कसर कहां रह गई सभापती मोहदे सारे प्रहसन किये गए भाषाई मर्यादा को तार-तार किया गया एक पूरी कौम को घुसपैठिया पुकारा गया मचली, मंगल, सूत्र, भैंस से होते हुए मुझरा जैसे शब्दों से भाषनों को सजाया गया चुने हुए मुख्यमंत्रियों को जेल भेजा गया महरास्टा में राजनेतिक दलों को तोड़ा गया उनके सिंबल छीने गये चाहे वो शूसेना हो चाहे वो NCP हो विपक्ष के सबसे बड़े दल के बैंक एकाउंट को फ्रीज किया गया उसके बाद मोधी सरकार चुनाओ लड़ने के लिए जनता के दर्बार में गई लेकिन वाहरी जनता जनता ने दिखा दिया के दर्द की हद से गुजारे तो सभी जाएंगे तैरें या डूबें किनारे तो सभी जाएंगे कोई कितनी भी बुलंदी पे चला जाए मगर आसमानों से उतारे तो सभी जाएंगे जनता ने दिखा दिया इस देश की मैं महा महिम रास्ट्रपती महोदया के भाशन पर चर्चा करने के लिए अभी भाशन पर चर्चा करने के लिए यहां खड़ा हुआ सरकारी भाशन की मजबूरिया होती है सरकार की तारीफ करनी पड़ती है लेकिन जिस एक शब्द के इर्दगिर्द पुरा भाशन बुना गया था वो था अम्रितकाल सभापती महोदै छात्र नौकरी मांगने पर लाठियां खा रहे हैं दो जून की रोटी मुहाल है पेपर लीक ने लाखों छात्रों का भविश्य चौपट कर दिया है और देश को बताया जा रहा है कि अम्रितकाल आया है कभी कभी मेरा मन करता है कि मनीपुर में निर्वस्तर करके घुमाई गई बेटियों से पूछूं कि अम्रितकाल आया है या नहीं आया है कभी कभी मेरा मन करता है सबाबती महोदे कि देश के लिए ओलम्पिक लाने वाली बेटियां जो इसी जंतर मंतर पर घसीटी गई उनसे पूछू कि अम्रितकाल आया है कि नहीं आया है कभी कभी मेरा मन करता है कि रात के दो बजे बिना परिवार की मर्जी के हाथरस में जलाई गई उस दलिद बिटिया जो बलतकृत थी उसको स्वर्ग में संदेशा भेजूं और उससे पूछूं कि आया हुआ अम्रितकाल तुम्हें दिख रहा है या नहीं दिख रहा है कभी कभी मन करता है कि मैं बिलकीस बानों से पूछूं कि देश में आया हुआ अम्रितकाल तुम्हें दिख रहा है या नहीं दिख रहा है सभापती महोदे कभी-कभी मन करता है कि भीड के जरीये लिंच करके मारे गए पहलू खान की पचासी साल की दोनों आंखों की अंधी माँ से पूछू कि देश में आया अमृत काल तुम्हें दिख राई या नहीं दिख राई कभी-कभी मन करता है किईद के कपड़े खरीद कर लोट रहे 17 साल के हाफिज जुनैथ से पूछू जिसे बलब गड़ में ट्रेन में लिंच करके मार दिया गया कि अम्रित काल आया है या नहीं आया है कभी-कभी मन करता है नजीब की माँ से पूछू कभी-कभी मन करता है कि तव्रेज अंसारी की बिदवा से पूछू कभी-कभी मन करता है कि सहारंपूर के अन तीम बच्चों से पूछू जिनने 36 गड़ में लिंच करके मार दिया गया सभापति महोदे कभी-कभी मन करता है कि मैं गुजराद के चिखोदरा में क्रिकेट मैदान में लिंच करके मार दिया गया सल्मान बोहरा के परिवार से पूछू कि अम्रित काल आया है या नहीं आया है कभी कभी मन करता है कि मैं अली गड़ के औरंग्जेव उर्फरीद से पूछूँ जिसे लिंच करके मार दिया गया और बाद में उसी मृतक के उपर डखेदी का मुकदमा काइम किया गया सभापती महोदे ये कैसा अमृतकाल है जिसके अविभाशन में स्वास्त पर सिर्फ आधे मिनिट पर चर्चा हुई कैंसर के मरीज दिन बदिन बढ़ रहे हैं हार्ट अटेक से हसते खेलते बच्चे जान गवा रहे हैं कभी क्रिकेट के मैदान में कभी जिम में और इस सरकार के पास स्वास्त पर बात करने के लिए आधा मिनिट है सभापती महोदे कोविड वैक्सीन को लेकर के लंदन की अदालत से जो तथ देश के सामने आए हैं उन्होंने भै फैला रखा है कॉंग्रेस की सरकारों ने भी चेचक, पोलियो और प्लेग जैसी महामारियों के टीके लगवाए लेकिन न तो कभी सर्टीफिकेट पर अपना फोटो छपवाया और न कभी उसके नाम पर ओट मांगे कॉंग्रेस की सरकारों ने ये किया है लेकिन इन सरकारों ने क्या किया है, मोदी जी ने क्या किया है, कि राजनेतिक दलों को तोड़ा और तोड़ करके चुनाओ लड़े और चुनाओ लड़ने के बाद भी आशातीत सफलता प्राप्त नहीं हुई है, सभापती महोदे अंती में एक मिनिट आप से लूगा, मुझ अशेच देश के पुरधान मंतरी जी से ये कहना है, कि आप नारे लगाते थे सब का साथ, सब का विकार, चुनाओ के बाद, अन्दिम बाद, सर की चूटी, सक्षी, अदाकरी, नहीं बाद, सर के अच्छिय, बाद, नहीं बाद, नहीं बाकी है, सर माद देख रहा हुँ, स प्रमोच जी, on the point of time, I am losing my time, sir. A dialogue is going on there. No, nothing will go on record. Sir, what is this? Pramoji, you rise. Shakti Singh, go ahead, rise. And rising has become a habit. Leader of the opposition is present here. He again has risen. No, you can't rise unless I say so. Mr. Shakti Singh, Mr. Shakti Singh, I have indicated to you that the board was not functioning. I am very particular to ensure every member gets the time that is allotted to him. Don't try to become a judge in your own course. And secondly, if your party will give you the authority to say so, who are you to give the authority? Leader of the opposition has to give the authority. My people has given me an authority. Sir, what is happening? My people has given me an authority. Look at what is happening. Look at what is happening. Mr. Shakti Singh, my people has given me an authority. Now give me just two minutes. Okay. Take your seat. Take your seat. No.